वेलकम टू स्टड़ी आई एस काफी इंपोर्टर्ट रहेती थी जहाँ के अच्छे ताइम esta조ं टेंपनेज के हमारी जूरमिनिसर्णी के दौर्र Studio के काफी यूरमी के दौर्ट मिनिस्क्राइय यूर्ता टेंख में आगे बढ़ाने के लिएफ रहे थैख ल मंचREE लोग अपनी आज की पूरी वीडियो में डिसक्स करने वाले हैं इसलिए वीडियो को पूरा जरूर ज़रूर देखेगा काफी इंट्रेस्टिंग वीडियो रहने वाली है अब बढ़ते हैं आगे वीडियो में लेगने से पहले अनकेडमिक तरफ से यहां पे इस पेसल प्रा करा है अनकेडमिक के साथ मिलके अनकेडमिक प्रोवाइड करवाता है गाइडेंस थू टॉप एजुकेटर कॉंप्रेंसिव टेस्टिंग के मटेरियो डाउट कलेंशेशन और कॉंप्रेंसिव कवरेज करेंट अफेर्स का आप सभी लोग के लिए यहां पे फ्री टेस्टि अब यहां डेली स्टिक क्विज 15 MCQ, T20 डेली करेंट अफेर 15 MCQ और अनकेडमिक कॉमबेक्ट 50 MCQ आप लोग लिए हर संडे को सुबह 11 बजे इस बार 14 नवंबर को सुबह 11 बजे होने वाला है करेंट अफेर कॉमबेक्ट जहां पर आप इस पर एंडॉल कर सकते हैं और हमार हमारा जो कोड है उसे यूज कीजेगा और तुरन 10% के डिसकाउंट अवेल कर लिजेगा अब बढ़ते हैं वीडियो में आगे और देखते हैं इस चेंपियंशिप के बारे में कि इस तरीके से यह होने वाली है और कहां पे होने वाली है और कब होगी तो देखिए दोस्तो यहां पे जैसा कि मैंने वेको बताया था कि पहली बार आप कहसकते हैं यहां पे एक योगासन वर्ल्ल चैंपियंशिप होने वाली है यह होगी इंडिया में इंडिया इसे होस्त करेगा और यह होगी आगली साल जून के महिने में ओके नैस्नल योगासन स्पोर्ट्स योगासन के आप सभी को पता है योगासन जो है इंडिया का है हैरीटेज है और इसी को लेके यहां पे जो हमारी फिजिकल नैस्नल योगासन स्पोर्ट्स चैंपियंशिप है वो हने वाली है बुवनेशर में और यहीं पर बता देता हूँ यह अगली साल होगी मतलब कि पोस्ट करता हुआ दिखाई देता है और यह भी आप कहसे हैं काफी बढ़िया बात है कि हमारी अब जो गवर्मेंट है वो काफी सारे जो कदम है वो उठा रही है आप कह सकते हैं फिटनेस को लेकर लोगों में कंपटीशन और लोगोगों की हेल्थ को लेकर काफी सारे जो क्योंकि financial assistant और conduct करेगा एक national championship सभी तरीके category के लोगों के लिए तो ये भी काफी बढ़िया बात है कि अब हमारी जो इंडिया है जो government of India है ये काफी सारे जो नए-ने काम है वो लेके आ रही है देखे साथ साथ दोस्तों यहाँ पे काफी सारी बाते में पता लगती है कि जो government of Odisha है उन्होंने यहाँ पे काफी आप कह सकते हैं खुद सामने बढ़के ये कहा है कि वो support करेंगे इस योगासन championship को और वही host करेंगे देखे अगर कोई state किसी ऐसे championship को host करती है तो काफी बड़ी बात है क्योंकि कि उस state को अपना जो कह सकते हैं जो काम है उस पर थोड़ा economic ली जाना पड़ेगा थोड़ी awareness फैल आनी पड़ेगी लोगों को वहां तक पहुंचाना पड़ेगा उनके लिए practice वगरा तो बहुत कुछ ज़रता है तो आप कह सकते हैं एक state पे काफी pressure रहता है अगर वो इस तरीगे के जो championship है उसे organize करवाते हैं ये तो बात होगी national पे लेकिन अगर वहीं बात करें अगर international level पे कुछ ऐसी चीज़े हमें देखने को मिलती है तो दोस्तो अगर कोई भी चीज हमें यहां देखने को मिलेगी तो वो represent करेगी इंडिया को तो यहां पे Odisha सरकार को काफी काम करना पड़ेगा कि वो इंडिया को represent करेंगे तो इसलिए ये बात काफी बड़ी हो जाती है कि जो government of Odisha है उन्होंने इतना बड़ा जो कदम है वो उठाया है देखे दोस्तों क्या होने वाला है आप कह सकते हैं ये जो championship का structure रहने वाला है योगासन के लिए as a sport ये काफी unique हमें यहां देखने को मिलेगा साथ साथ दोस्तों बताय जा रहा है कि ये जो participation रहेगा ये काफी बड़ा रहेगा आप कह सकते हैं पूरी दुनिया बरसी यहां लोग आएंगे हमारे इंडिया से भी यहां पे लोग आएंगे और आप कह सकते हैं इसमें participate करेंगे और experience करेंगे काफी सारे आप कह सकते हैं ऐसे जो नए चीजे हैं उनके बारे में आप कह सकते हैं यहां पे काफी सारे talented athletes आएंगे coaches आएंगे यहां पे experts आएंगे जो कि अपनी फिल्ड में बहुत ज़दा एक्सपर्ट है और यह जो योगासन स्पोर्ट है यह आप कह सकते हैं एक काफी बड़ा हमें देखने को मिलेगा एक ग्लोबल स्टेज पर भी क्योंकि अभी जब इंटरनेशनल लेवल पर बात होगी तो यह काफी बड़ी बात हमें देखने को मिलती है इंडिया को लेकर बेड़े ओके तो दोस्तों यही थी पूरी वीडियो जहां पे आप लोग को पता तो लगया होगा कि बेसिकली यह जो योगासन स्पोर्ट चेंपियंशिप होने वाली है यह किस तरीके से इंडिया में देखने को मिलेगी कहां पे होगी यह सारी बातों को ओके मिलते पने नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए हैव नाइस दे